सीरियल YRKKH12 में आप देख ही पा रहे हैं अरमान और अभीरा एक ऑटो में बैठ चुके हैं। एक्सीडेंट हो गया था अरमान की गाड़ी का इसलिए, लेकिन अरमान यहाँ पर रूही की वजह से अब मानव से मिलने से इनकार करेगा, जिससे आप सभी की अभीरा हैरान होंगी, क्योंकि तभी तो वो गाड़ी को बार बार इधर से उधर कर रहा है। अरमान को अभीरा बहुत समझाती हैं कि हमें रूही को मूव ऑन करने देना होगा। इधर गोइंका हाउस में सभी लोग अरमान का इंतज़ार करते हैं और गुस्से में स्वर्णा कहती है कि अभी भी आपको उस अरमान का इंतज़ार है और मैं तो चाहती हूँ वो अरमान हमारी रूही से दूर ही रहे। इधर आप देखेंगे कि दोनों अरमान और अभीरा का बैग एक में हो जाएगा, उलझ जाएगा, लेकिन अभीरा कहती है कभी-कभी मुश्किल हालात में हमें बड़ा डिसीज़न लेना पड़ता है और वो काट देती है बैग को साइड से ताकि सबके बैग अलग हो जाएं और वो चले जाते हैं। इधर पोद्दार हाउस में सब लोग जो हैं अब बात कर रहे हैं अभीरा के बारे में, तभी अचानक से यहाँ पर आ जाएंगे अरमान और अरमान को देखकर दादी साहब कहती हैं कि चलो भाई, पूछते हैं कि मानव को उसने पसंद किया कि नहीं, लेकिन जैसे ही वो अरमान से बात कर पाती उतने में ही मनीष का कॉल आ जाएगा और बता देगा कि अरमान तो आया ही नहीं मानव से मिलने और उसे कहिए हमारी बेटी से दूरी रहे, हम अपना मामला, अपनी बेटी का मामला संभाल लेंगे। जिससे अब यहाँ पर दादी को बहुत गुस्सा होती हैं, रूही और अरमान परेशान होते हैं कि अब आगे क्या करेंगे। इधर यहाँ पर चौल की औरतें आ गई, गई हैं अभीरा से मदद लेने। इधर अरमान अभीरा के बारे में सोचते सोचते सीढ़ियों से गिरने वाला होता है और उधर अभीरा का कार से एक्सीडेंट हो जाता है। रूही यहाँ अरमान को बचा लेती है और कहती है मुझे पता है तुम मानव से मिलने इसलिए नहीं गए क्योंकि तुम आज भी मुझसे प्यार करते हो। अरमान अभीरा के याद में है लेकिन रूही को खुद से दूर करता है और इसी दौरान अभीरा का कॉल अरमान के पास आता है और वो यहाँ पर रूही को छोड़कर वहाँ से निकल पड़ता है। रूही को ये सारी बातें बहुत ज़्यादा बुरी लगती हैं कि ये क्या हो रहा है, मानव को नहीं पसंद किया अरमान ने और मेरे पास खुद भी नहीं आ रहा है। दौड़ा दौड़ा अरमान जाएगा हॉस्पिटल, जहाँ डॉक्टर कहेंगे कि ऑपरेशन होने वाला है और आप फॉर्म फिल कर दीजिए, लेकिन अभीरा के नाम के अलावा अरमान को कुछ नहीं पता है और अब वो अभीरा के पास जाएगा, उसे आराम करने के लिए कहेगा और उसे ये भी कहेगा मैं ही तुम्हारा सच्चा पति हूँ और मन ही मन सोचेगा वो एक साल में अभीरा की और ज़्यादा बातें जानेगा ताकि आने वाले दिनों में कोई भी मुश्किल घड़ी हो तो वो उसके साथ खड़ा हो सके। और यहाँ पर अरमान अभीरा के बीच में तू तू मैं मैं तो होगी, लेकिन साथ ही दोनों के बीच में एक गहरा प्यार भी दिखाई देने वाला है। अरमान का अभीरा के लिए ये केयर और कंसर्न, दोनों का एक दूसरे के करीब आना, वो भी ये सारी चीज़ें देख लेगी आप सभी की रूही।
जी हाँ, रूही देख लेगी कि अरमान अभीरा किस तरीके से कंफर्ट है एक दूसरे के साथ। तो वहीं अब अगले ही दिन आप सभी देखने वाले हैं कि किस तरीके से अरमान का फिर से वेट करेंगे गोइंकास और इधर रूही परेशान है कि अब क्या होगा, लेकिन अब घर वापस दूसरे दिन लौटेगा तो अरमान कहेगा कि रूही you deserve better, मानव अच्छा लड़का है, उससे शादी कर लो, जिससे रूही हैरान होती है। दूसरी तरफ अरमान को अबीरा पे शक है कि उसने उसकी केस फाइल यहाँ पर पड़ी और वो कहेगा कि तुम इतनी गिर जाओगी इस केस को जीतने के लिए कि मेरी फाइल चोरी करोगी। अब अबीरा कहेगी जब तुमने मुझे चोर मान ही लिया है तो अब मैं क्या ही करूं। अरमान कहते हैं कुछ समय के लिए हम बात नहीं करेंगे, लेकिन अबीरा कहती है कोई फ़ायदा।